नमस्कार दोस्तों, मैं विजय आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग स्पेशली मैथ आईएसपीएसएस स्तर के मैथ को डिस्कस करेंगे। हालांकि आपको केवल प्रैक्टिस पे ध्यान देना है, वो चाहे आईएसपीएसएस का क्वेश्चन हो चाहे अदर एग्जाम का हो। दोस्तों मेरा पर्पस केवल इतना है कि आपको मैथ को प्रैक्टिस करवाऊँ, आपका मैथ मेंटेन हो। उसके साथ साथ हर सब्जेक्ट का वीडियो समय समय पर आपको अपलोड मैं करता रहता हूँ, चाहे रीजनिंग का हो, चाहे जी के जी एस या हिंदी का हो या मैथ का हो। दोस्तों तो चैनल पर पहली बार अगर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। शुरुआत करें शुरुआत करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन से। जो यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया गया कि जीरो और सिक्स का जो महत्तम समापवर्तक मतलब हाई कॉमन फैक्टर अर्थात मासा क्या होगा। दोस्तों यूपी पीसीएस मेंस दो हज़ार छः का क्वेश्चन है। पहला अल्टरनेटिव जीरो, दूसरा वन और तीसरा यहाँ पर थ्री दिया गया है और चौथा अल्टरनेटिव की बात करेंगे अपरिभाषित दिया गया है। तो राइट आंसर अपरिभाषित ही होगा, क्योंकि आप जानते हैं कोई भी डिजिट होती है उसका कम से कम दो फैक्टर तो होता है, लेकिन जीरो का ऐसा कोई फैक्टर नहीं होगा। जीरो का कॉमन की बात करेंगे दोस्तों तो जीरो मल्टीपल जीरो होगा, सिक्स का वन मल्टीप्लाई सिक्स हो सकता है, लेकिन कॉमन इन दोनों में कोई नहीं मिलेगा। अगर प्रश्न यहाँ पर वन और सिक्स की बात करता तो वन का मल्टीप्लाई वन मल्टीपल वन कर सकते हैं, जीरो को छोड़ करके कोई भी डिजिट का आप एक मल्टीप्लाई तो कर सकते हैं, मतलब एक एक उसके साथ लगा सकते हैं। आई मीन कि एक और वो डिजिट है, मतलब वन मल्टीप्लाई सिक्स हो गया, वन मल्टीप्लाई थ्री हो गया, इस तरह से सिक्स करेंगे वन मल्टीप्लाई सिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर वन वन कॉमन होगा, तो इसका मासा अगर का पूछेगा वन और सिक्स का तो आपका वन होता, लेकिन यहाँ पर जीरो की बात कर देगा किसी डिजिट के साथ तो उसका जो मासा होगा अपरिभाषित होगा। तो उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। चलते अगले प्रश्न, सेकंड क्वेश्चन की बात करेंगे। यहाँ पर दिया गया कि दो संख्याओं का जो रेशियो दिया है फाइव रेशियो सिक्स दिया गया है और इसका लासा छः सौ साठ दिया गया। दोस्तों छोटी संख्या ज्ञात करें। आप हाई स्कूल से एक फार्मूला पता होगा आपको, पढ़े होंगे कि पहली संख्या और मल्टीप्लाई दूसरी संख्या बराबर होता है दोस्तों लासा इंटू मासा होता है। क्लियर, इस तरह से। तो यहाँ पर अप्लाई करने पहली संख्या को आप फाइव एक्स मान लेंगे, जो रेशियो में दिया गया है फाइव एक्स कर देंगे। दूसरी संख्या को दोस्तों मल्टीपल करके सिक्स एक्स बड़ी संख्या को कर देंगे, बराबर लासा यहाँ पर 660 दिया है, 660 रख देंगे। मासा को यहाँ पर आपको एक्स मान लेना है। अब यहाँ पर एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा और इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच छः तीस एक्स हो जाएगा। क्लियर, इस तरह से हो जाएगा। या यहाँ पर 660 आपका हो जाएगा। जीरो से जीरो हम कैंसिल कर देंगे, तीन से यहाँ पर डिवाइड कर देंगे, थ्री टू जस्ट सिक्स, थ्री टू जस्ट सिक्स, मतलब एक्स की जो वैल्यू निकल के आएगी वो बाईस हो जाएगी। दोस्तों प्रश्न में बोला कि छोटी संख्या क्या होगी, तो छोटी संख्या यहाँ पर फाइव एक्स होगी, बड़ी की बात करेंगे तो सिक्स एक्स होगा। यहाँ पर वैल्यू को रखना है कि five multiply twenty two multiply कर देंगे तो आपका पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस मतलब ग्यारह, एक सौ दस आपका जो है राइट आंसर होगा। अल्टरनेटिव अकॉर्डिंग की बात करेंगे तो डी अल्टरनेटिव आपका करेक्ट होगा। तो उम्मीद करता हूँ इस क्वेश्चन को आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। वीडियो के साथ बने रहे प्लीज़।
दोस्तों बात करेंगे थर्ड नंबर प्रश्न की, तो यहाँ पर दिया गया कि एक हवाई जहाज स्थान ए से स्थान बी में 500 किलोमीटर प्रति आवर की गति से जाती है। दोस्तों यदि वापस यात्रा की बात करेंगे तो 700 किलोमीटर प्रति आवर दिया गया है। तो प्रश्न होता है कि कुल यात्रा में हवाई जहाज की औसत गति ज्ञात करें, मतलब कि यहाँ पर औसत गति ज्ञात करना होगा दोस्तों। तो बात आपको बताना चाहेंगे, अगर डिस्टेंस सेम है और स्पीड डिफरेंट डिफरेंट है, मतलब यहाँ पर ए मान लेता हूँ और गंतव्य स्थान को बी मानता हूँ, तो स्पीड क्या है, पहले ए से जाता तो 500 किलोमीटर प्रति आवर में, और यहाँ पर जब रिटर्न होता दोस्तों तो 700 किलोमीटर प्रति आवर। आपको बताना चाहेंगे जब दूरी सेम होगा, चाल अलग अलग होगा, तो यहाँ पर सूत्र जो है औसत चाल का जो सूत्र होता है two x y upon x plus y होता है। आपको यही सूत्र अप्लाई करना है, आंसर आ जाएगा। मतलब कि यहाँ पर टू मल्टीप्लाई कर देंगे दोस्तों, पहला दिया 500, दूसरा दिया है 700 कर देंगे। आपको पता है कि यहाँ पर स्पीड को चाल को दोनों जोड़ना है, सात पाँच बारह हो जाएगा और डबल जीरो से डबल जीरो यहाँ पर कैंसिल कर देना दोस्तों, दो छंग बारह हो जाएगा और दो तीन छः होगा, दो से कट कर देंगे पाँच सौ को तो ढाई सौ हो जाएगा। यहाँ ढाई सौ और सात सौ का मल्टीपल कर देंगे दोस्तों तो यहाँ पर सत्रह जो है पाँच सौ पचास हो जाएगा बटा तीन। अब यहाँ पर सही बटा में कर देंगे, भाग देंगे दोस्तों तो आपका जो है फाइव एट और थ्री वन रिमेन होगा और इतना किलोमीटर आप आएगा। तो मतलब अकॉर्डिंग टू अल्टरनेटिव देखेंगे तो डी अल्टरनेटिव आपका करेक्ट होगा। तो आपको बताना चाहेंगे जब डिस्टेंस सेम होगा, स्पीड अलग अलग होगा, तो two x y upon x plus y apply करने हैं और आपका औसत गति, औसत चाल जो दिया रहेगा दोस्तों वो आपका निकल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आप इस प्रश्न को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की बात करेंगे फोर नंबर प्रश्न की। जो फोर नंबर का प्रश्न है मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों प्रश्न है, वीडियो को स्किप ना करें। यूपी पीसीएस मेंस में 2008 का क्वेश्चन है। यहाँ पर दिया कि एक टैक्स जो है नगर की टैक्सी भाड़े का निश्चित धनराशि के साथ साथ दूरी तय करने के हिसाब में भाड़ा सम्मिलित है। प्रश्न का मतलब क्या हो रहा है कि तेरह किलोमीटर की अगर कोई यात्रा करता है तो भाड़ा नाइन्टी सिक्स रुपया उसे पे करना होगा। अठारह किलोमीटर यात्रा करता है तो उसे वन थर्टी वन रुपया पे करना होगा। प्रश्न होता है कि किसी व्यक्ति को पच्चीस किलोमीटर की यात्रा हेतु कितना भाड़ा के रूप में देना होगा। तो मतलब होता है दोस्तों कि प्रति किलोमीटर की भाड़ा अगर पता चल जाता है एक किलोमीटर का तो आप पच्चीस किलोमीटर की भाड़ा को हंड्रेड परसेंट क्लियर कर सकते हैं। तो यहाँ पर प्रति किलोमीटर की बात करेंगे तो भाड़े का अंतर बटा दूरी का अंतर कर देंगे तो एक किलोमीटर का भाड़ा पता चल जाएगा। मतलब भाड़े का अंतर करेंगे तो वहाँ पर यहाँ पर वन थर्टी वन माइनस कर देंगे आप, जो है नाइन्टी सिक्स करने हैं और अपान करना है। अब बात होती है दूरी का अंतर करेंगे, दूरी का मतलब अठारह माइनस यहाँ पर इस टाइप का प्रश्न बनेगा तो ऐसे ही आपको करने हैं। अब लेस करेंगे तो थर्टी फाइव हो जाएगा और अपान में फाइव हो जाएगा दोस्तों, पाँच सत्ते पैंतीस, मतलब एक किलोमीटर जाने में उसे सात रुपया रेंट के मतलब भाड़े के रूप में देना पड़ रहा है। अब यहाँ पर 25 किलोमीटर की यात्रा करेगा तो कितना होगा, 25 मल्टीप्लाई सेवन कर देंगे, इसका मल्टीप्लाई कर देंगे दोस्तों तो हमारा एक सौ पचहत्तर रुपया आ जाएगा। अल्टरनेटिव अकॉर्डिंग देखेंगे तो सी अल्टरनेटिव आपका करेक्ट होगा। तो जब इस तरह से प्रश्न बनेगा तो आपको सेम इसी वे से क्लियर करने हैं। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलते अगले फाइव नंबर प्रश्न की बात करेंगे। यहाँ पर दिया गया कि 110 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी जो है चौवन किलोमीटर प्रति आवर की गति से दोस्तों चली जा रही है और 130 मीटर लंबे पुल को पार करने में कितना समय लगेगा। तो आपको बताना चाहेंगे अल्टरनेटिव देख करके क्वेश्चन क्लियर करेंगे आप। अगर सेकंड में दिया गया है, मतलब अल्टरनेटिव आपको सेकंड दिया गया तो जान लीजिएगा सारी यूनिट को मीटर प्रति सेकंड में चेंज करने हैं। अगर आंसर में आपको घंटे दिया गया दोस्तों तो जान लीजिएगा सारे यूनिट को किलोमीटर प्रति आवर में आपको चेंज करके रखना है। तो आपको पता होगा कि ट्रेन के साथ अगर पुल की लंबाई देता है या प्लेटफॉर्म की लंबाई देता है तो हमें जोड़ करके दूरी को क्लियर करते हैं। तो यहाँ पर 110 आप और प्लस यहाँ पर जो 130 दिया गया है इसको दोनों को मतलब कि ट्रेन की लंबाई और पुल की लंबाई जोड़ देंगे तो 240 मीटर आपकी दूरी हो जाएगी। चूँकि हमें मीटर में ही आंसर आ रहा है तो इसको छोड़ देंगे, इसको चेंज नहीं करना है। लेकिन यहाँ पर जो चौवन किलोमीटर प्रति आवर दिया गया दोस्तों इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ पर मीटर प्रति सेकंड में चेंज किसी को करना है तो पाँच बटे अठारह से गुणा करना है दोस्तों। किलोमीटर प्रति आवर में चेंज करनी है तो अठारह बटे पाँच से करना है। अठारह तिरिक चौवन हो जाएगा, तीन पचे पंद्रह हो जाएगा, मतलब कि पंद्रह मीटर प्रति सेकंड आ जाएगा। ये आपका चाल हो गया, क्लियर। अब बात होता है समय बराबर क्या होता है, दूरी बटा चाल। तो दूरी यहाँ पर 240 कर देंगे बटा आपका जो चाल दिया गया 15 कर देंगे दोस्तों, और यहाँ पर 15 से डिवाइड कर देंगे तो 16 टाइम जाएगा, मतलब 16 सेकंड में वो जो है वो 130 मीटर लंबे पुल को ट्रेन पार कर जाएगी। अल्टरनेटिव अकॉर्डिंग देखेंगे दोस्तों तो बी अल्टरनेटिव आपका करेक्ट होगा। तो छः नंबर प्रश्न की बात करें दोस्तों, यहाँ पर दिया गया कि एक मोटर चालक 240 किलोमीटर की दूरी मतलब डिस्टेंस दे दिया क्लियर की 240 है, और यहाँ पर पहला स्पीड दिया कि 60 किलोमीटर प्रति आवर से जो ये आदमी जा रहा है इस दूरी को कवर करता है दोस्तों। और प्रश्न अब होता है कि उसी दूरी को मतलब कि एक 240 किलोमीटर की जो दूरी है उसी दूरी को वापस आने में छः घंटे का समय लगता है। तो कह रहा कि संपूर्ण यात्रा में औसत चाल ज्ञात करिए। प्रश्न होता है कि दोस्तों कि कोई दूरी अगर सेम है और चाल अलग अलग दिया गया है तो उससे संपूर्ण जो है औसत चाल ज्ञात कर सकते हैं। टू एक्स वाई अपान कर देंगे एक्स प्लस वाई। तो कहने का मतलब है कि यहाँ पर एक तो चाल दे दिया है साठ किलोमीटर प्रति आवर, जब वापस आता है दोस्तों तो 240 जो दूरी दिया गया है 240 आपका दूरी हो गया और 6 घंटे का समय लगता है। तो यहाँ पर चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय, कट कर देंगे दोस्तों तो आपका 40 आ जाएगा। मतलब कि यहाँ पर स्पीड निकल गई, मतलब कि पहला स्टार्टिंग में 60 किलोमीटर प्रति आवर हो गया, अब रिटर्न में जब वापस आ रहा है तो 40 किलोमीटर प्रति आवर से आ रहा है। अब यहाँ पर आपको अप्लाई कर देना है टू एक्स वाई upon x plus y. मतलब ये आप क्या निकाल रहे हैं, यहाँ पर औसत चाल निकाल रहे हैं। क्लियर, अप्लाई करने हैं दोस्तों यहाँ पर टू और मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ पर चालीस मल्टीप्लाई साठ कर देंगे। क्लियर, अपान चालीस और साठ को ऐड करेंगे तो हंड्रेड होगा, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल कर देना है। बस यहाँ पर टू सिक्स और फोर का मल्टीप्लाई कर देंगे तो अड़तालीस किलोमीटर प्रति आवर आएगा। अकॉर्डिंग टू अल्टरनेटिव देखेंगे तो आपका बी अल्टरनेटिव करेक्ट होगा। तो उम्मीद कर बात करेंगे नंबर सेवन की यहाँ पर प्रश्न की, तो यहाँ पर दिया गया कि एक व्यक्ति तीन समान दूरियों को एक्स किलोमीटर प्रति आवर, वाई किलोमीटर प्रति आवर और जेड किलोमीटर प्रति आवर की गति से तय करता है दोस्तों। तो पूरी यात्रा के लिए औसत गति क्या होगा? मतलब कि अभी अभी हमने दो प्रश्न ऑलरेडी आपको क्लियर करवाया कि औसत गति क्या होता है। औसत गति का सूत्र two x y upon x plus y होता है, लेकिन वहाँ पर बात ये होती है दोस्तों कि दूरी सेम होगा, जैसे कि इस क्वेश्चन में दूरी सेम है, लेकिन यहाँ पर स्पीड दो ही दिया रहता है, मतलब जाने वाली स्पीड और, और जो है वापस आने वाला स्पीड दिया रहता है। क्लियर, जब यहाँ पर बात होगी कि जो दूरी समान है और जो स्पीड अलग-अलग रहता है दोस्तों, तीन दिया रहेगा तो आपका सूत्र निकल के आता है three x y z upon x y plus y z plus x z होगा। मतलब कि अकॉर्डिंग टू अल्टरनेटिव देखेंगे तो आपका फर्स्ट अल्टरनेटिव करेक्ट होगा। मतलब यहाँ पर जब समान दूरी हो और चाल तीन दिया रहेगा तो आपको ये फार्मूले लगाना है दोस्तों, दो दिया रहेगा तो आपको two x y upon x plus y follow करने हैं। क्लियर, यहाँ पर दो चाल की बात करेगा तो आप ये फार्मूला अप्लाई करेंगे, तीन चाल की बात करेगा तो आप जो फर्स्ट अल्टरनेटिव दिया इसको आपको करना है। तो इस चीज़ को स्मरण रखिए और जब भी क्वेश्चन बने आप क्लियर कर सकें। अब बात करेंगे दोस्तों एट नंबर प्रश्न की, तो यहाँ पर दिया गया कि यदि का एक काम को तीन बटा पाँच भाग जो है एक दिन में कर सकता है तो शेष काम करेगा। तो का का मतलब यहाँ पर हम मान लेते हैं एक्स का तीन बटा पाँच भाग जो काम है दोस्तों एक दिन में करता है, तो क्रॉस मल्टीपल कर देंगे तो क्या होगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो थ्री एक्स इक्वल हो जाएगा फाइव और एक्स बराबर हो जाएगा फाइव अपान थ्री हो जाएगा। क्लियर, शेष की बात करेंगे दोस्तों तो one minus five upon three कर देने हैं। शेष जब भी फ्रैक्शन में शेष निकालना होगा तो वन से ही आपको माइनस करने हैं। यहाँ पर ध्यान देंगे माइनस का साइन नहीं दिया तो उसको नहीं इग्नोर कर देंगे। थ्री माइनस फाइव करेंगे मतलब जो घट के आएगा दो बटे तीन आ जाएगा। राइट आंसर की बात करेंगे दोस्तों तो ए अल्टरनेटिव में जो आपको दिया गया है आपका करेक्ट आंसर होगा। मतलब यहाँ पर यदि ए का एक काम को तीन बटा पाँच मतलब मैंने का को एक्स मान लिया, का माने मल्टीपल कर दिया और तीन बटा पाँच भाग करता एक दिन में बराबर एक रख दिया, जो आया आपका पाँच बटा तीन आ गया दोस्तों। और यहाँ पर शेष काम की बात करेगा, कोई भी फ्रैक्शन मगर भिन्न में डिजिट दिया गया है, एक बटा दो दिया, तीन बटा पाँच दिया, और शेष बोलेगा तो वन में उस वन माइनस आपको करने हैं और उसके बाद आपका शेष निकल जाएगा।
यहाँ पर नाइन नंबर प्रश्न की बात करेंगे तो कह रहा कि किसी कार्य को 120 मजदूर 15 दिन में पूरा कर सकते हैं। तो आगे प्रश्न होता है कि वही कार्य को 10 दिन में पूरा करने के लिए कितने आदमी लगेंगे। तो सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर 120 लिखने हैं, मतलब एम वन इंटू डी वन करेंगे अपॉन डब्ल्यू वन का जो सूत्र होता है इस तरह से करने हैं। 120 और मल्टीप्लाई 15 कर देने हैं और यहाँ पर उसी काम को कितने आदमी, एक्स आदमी मान लेंगे, 10 दिन रखने हैं। धीरे धीरे आपको कैंसिल कर देने हैं और 12 और 15 का गुणा कर देंगे दोस्तों तो क्या होगा, 180 होगा। अकॉर्डिंग टू अल्टरनेटिव देखेंगे तो आपका बी अल्टरनेटिव करेक्ट होगा। सिंपल क्वेश्चन था इस तरह से। यहाँ पर टेन नंबर प्रश्न और लास्ट प्रश्न की बात करेंगे तो दो संख्याओं का योग चालीस दिया गया, उसका अंतर चार दिया गया दोस्तों, तो उन संख्याओं का रेशियो ज्ञात करिए। तो हाई स्कूल का क्वेश्चन है, आपको ऐसे नहीं लगाना है कि दो संख्याओं का योग चालीस से एक्स प्लस वाई बराबर चालीस करेंगे, एक्स माइनस वाई बराबर फोर करेंगे, बड़ी संख्या छोटी संख्या निकालेंगे, ऐसा नहीं करना है। आपको बताना चाहेंगे कि बड़ी संख्या के लॉजिक क्या होता है, योग और यहाँ पर अंतर को जोड़ देना है दोस्तों, दो से भाग दे देंगे, बड़ी संख्या निकल जाएगी, मतलब चौवालीस बटा दो कर देंगे, कट कर देंगे तो आपका बाईस आ जाएगा। क्लियर, बाईस यहाँ पर आपको रखना, चूंकि रेशियो ज्ञात करना है, बड़ी संख्या निकल गई। छोटी की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर योग और अंतर का माइनस कर देना है, भाग दो दे देना है और अंतर कर देंगे दोस्तों तो छत्तीस आ जाएगा आपका, छत्तीस बटा दो हो जाएगा, कट कर देंगे तो यहाँ पर अठारह आ जाएगा। रेशियो निकल गया कि वो बड़ी संख्या छोटी संख्या का रेशियो अब भी कट सकता है, दो से कटेंगे दो नौ अठारह हो जाएगा, दो से करेंगे ग्यारह, तो राइट आंसर की बात करेंगे तो ग्यारह अनुपात नौ होगा, डी अल्टरनेटिव करेक्ट होगा। एक बार फिर बताना चाहेंगे, बड़ी संख्या जब बोलता है दोस्तों तो योग और अंतर को जोड़ के दो से भाग देंगे, बड़ी संख्या निकल जाएगी। छोटी संख्या की बात करेगा, योग और अंतर को माइनस करने हैं और उसके बाद दो से भाग देंगे तो छोटी संख्या निकल जाएगी। तो उसके बाद यहाँ पर रेशियो पूछ रहा था, रेशियो आपने रखना और रखना है, कट करना है, आपका आंसर आ जाएगा। तो इस वीडियो में मैंने टेन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट डिस्कस किया दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching this.